SM studies YouTube channel के अंतरगत स्वाध्याय माला उपक्रम कक्षा छटी विशय हिंदी पाठ बसंती हवा स्वाध्याय प्रश्ण पहला भाषा की ओर दिये गए शब्दों के लय युक्त शब्द लिखो पहला हवा दवा दूसरा बावली सावली तीसरा सरसो बरसो चोथा अलसी कलसी पांचवा महुआ गेहुआ खोजबिन रुतुओं के नाम बताते हुए उनके परिवर्तन की जानकारी प्राप्त करो और लिखो पहला ग्रीश्म ग्रीश्म में भीशन गर्मी पड़ती है इस दवरान आम जामुन जैसे रसेली फलों का आनंद हम उठाते हैं दूसरा वर्षा इस रुतु में बरसात के कारण तालाब नदी आधी पानी से भर जाते हैं तीसरा शरद यह रुतु बहुत ही सुहावनी होती है इस दवरान न अधिक गर्मी होती है और न ही ठंड होती है चोथा हेमन्त हेमन्त में ठंडी बढ़ जाती है इस दवरान दिन छोटे होने लगते है और राते बढ़ी पाचवा शिशिर इस रुतु में सरदी अधिक होती है दिन भी सबसे छोटे हो जाते है चटा वसंत वसंत रुतु में प्रकृती बड़ी सुहावनी हो जाती है हर तरफ रंग बिरंगे फूल और हरे भरे व्रुक्ष दिखाई देते है अगला प्रश्न बताओ तो सही शालेय स्वच्चता अभियान में तुम्हारा सहयोग बताओ शालेय स्वच्चता अभियान के तहट हमारे विद्याले में साल में दो बार सभी चात्र अपने अध्यापकों के साथ मिलकर विद्याले की सफाई करते है इस अभियान के अंतरगत विद्याले और विद्याले परीसर की सफाई की जाती है मैं हर बार इस अभियान में पूरे मन से अपना सहयोग देता या देती हूँ हमारी कक्षा के छात्रों को कक्षाओं की सफाई का कार्य सौपा जाता है मैं हर बार कक्षाओं की खिड़की, दरवाजे, बेंच और शामपट पहुंचने का कार्य करता या करती हूँ प्रश्न तीसरा रिक्त स्थानों की पूर्ती करो पहला नहीं कुछ फिकर है दूसरा गिरी धम से फिर चड़ी आम उपर तीसरा वहा गेहुओं में लहर खूब मारी चोथा हिलाया जुलाया गिरी पर नकलसी अगला प्रश्न अध्ययन कौशल्य वायू मंडलियस्तर दर्शाने वाली आकृती बनाओ layers of atmosphere आप देख सकते हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल, आयन मंडल और बाईह मंडल धन्यवाद क्षोभ मंडल बाईब सकतते हैं म openness परतर दाब हिला झाल कर दों सकते हैं मैं क्षोभ मंडल